दोस्तों अगर आप एयरटेल की सिम यूज करते हैं और एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल कर रखी है तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को एयरटेल थैंक्स के एक ऐसे फीचर के बारे में बताने वाला हूं जिसमें कि आप अपने फ़ोन के डाटा का बैकअप ले सकते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि किस तरह से अपने फ़ोन का बैकअप लिया जाता है एयरटेल में, तो आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपनी एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। चलिए मैं अपनी एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप इसको ओपन करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अब एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको करना क्या है दोस्तों कि नीचे की साइड आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि recharge, pay bill, my my coupon और इसके जस्ट बगल में आपको यहाँ पे Airtel Backup का ऑप्शन मिलता है। यही वो फीचर है द्वारा हम अपने फ़ोन के डाटा का बैकअप ले सकते हैं। आपको सिंपली इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप इसको ओपन करते हैं यहाँ पे कुछ स्कैनिंग चलेगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आपको परमिशन को यहाँ से अलाउ कर देना है। परमिशन अलाउ करने के बाद अब आपके फ़ोन के यहाँ पे फोल्डर आपको देखने को मिल जाते हैं, जिस जिस फोल्डर में आपका डाटा होता है। अब इसमें से जिस किसी का भी आप बैकअप लेना चाहते हैं एयरटेल थैंक्स में, आपको उस फोल्डर को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि चलिए मैं इस फोल्डर को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। फोल्डर को सिलेक्ट करने के बाद आपको जैसे यहाँ पे बैकअप नाउ पे टैप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे बैकअप होना स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आपको यहाँ पे टू जी बी तक का स्टोरेज प्रोवाइड किया जाता है, यानी कि अपने टू जी बी डाटा को आप यहाँ पे बैकअप करके रख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा बैकअप होना स्टार्ट हो चुका है। अब इसके बाद में कभी अगर आप यहाँ से इसको रिमूव करना चाहें तो यहाँ से थ्री डॉट पे जाना, थ्री डॉट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे डिलीट पे टैप कर देना है। लेकिन अभी ये डिलीट नहीं होगा क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे बैकअप होना स्टार्ट हो चुका है। अपने मोबाइल डाटा का बैकअप यहाँ पे बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं अपनी एयरटेल की एप्लीकेशन में, और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री में टू जी बी तक का डाटा प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको प्रोसेस ठीक से समझ में आ गई होगी। तो अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले सब वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।